स्टीम बॉयलर एक विशेश उपकरण है जिसका उपयोग पानी को गर्म करके भाप उत्पन करने के लिए किया जाता है इसका व्यापक रूप से विभिन उद्योगों, बिजली उत्पादन और हीटिंग सिस्टम में उपयोग किया जाता है बॉयलर द्वारा उत्पादित भाप में अनुप्रयोगों की एक विस्तरत श्रिंखला होती है जैसे तबाइनों को शक्ती देना, इमारतों को गर्म करना, उपकरण को स्टिलाइज करना और रासायनिक प्रतिक्रियाओं को सुविधा जनक बनाना भाप बॉयलरों के प्रमुक पहलूओं में शामिल है संचालन, स्टीम बॉयलर पानी को उसके क्वतनाग तक गर्म करके भाप उत्पन करते हैं, जिसका उपयोग विभिन उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है गर्मी आमतोर पर प्राकृतिक गैस, तेल, कोईला या बायोमास जैसे इंधन के देहन से उत्पन होती है इलेक्ट्रिक बॉयलर गर्मी स्रोत के रूप में बिजली का उपयोग करते हैं बॉयलर घटक, एक विशिष्ट भाप बॉयलर में कई घटक होते हैं इनमें एक डेहन काक्षिया भट्टी, हीट एक्सचेंजा या बॉयलर ट्यूब, एक पानी या भाप ड्रम, सुरक्षा वाल्व, नियंतरन और इंधन वितरन और देहन वायू आपूर्ती के लिए एक प्रनाली शामिल है उश्मा स्थानांतरन, देहन प्रक्रिया द्वारा उत्पन उश्मा को बॉयलर के भीतर पानी में स्थानांतरित किया जाता है यह उश्मा स्थानांतरन सम्वहन के माध्या जाता है